सबसे पहले ये बड़ी खबर आ रही है, नॉर्थ सिक्किम में एक बड़ा हादसा हो गया है। यहाँ पर सेना के 16 जवान शहीद हो गए हैं। तीन जेसीओ और तेरह जवान इस दौरान शहीद हो गए। इस दर्दनाक हादसे में सेना के काफिले की गाड़ी जेमा में एक खाई में जा गिरी और इस दौरान आपको बता दें कि चार घायल जवानों को एयरलिफ्ट भी किया गया है और अन्य जवान भी जो यहाँ पर हैं उन्हें रेस्क्यू किया जा रहा है। लेकिन आपको यहाँ पर यह बड़ी जानकारी दे दें कि सेना के 16 जवान इस हादसे में शहीद हो गए हैं। बड़ी खबर, नॉर्थ सिक्किम में बड़ा हादसा हो गया है। सेना के 16 जवान इस हादसे में शहीद हो गए, तीन जेसीओ इसमें शामिल और तेरह जवान इसमें शामिल है जो कि शहीद हो गए। इस दर्दनाक हादसे में सेना के काफिले की गाड़ी जेमा इलाके में एक खाई में जा गिरी, हादसे का शिकार हो गई और अब चार घायल जवानों को एयरलिफ्ट भी कर लिया गया है। सोलह जवान इस दर्दनाक हादसे में शहीद हो गए हैं। नॉर्थ सिक्किम में ये बड़ा हादसा, तीन जेसीओ और तेरह जवान शहीद हो गए। तीन जेसीओ तेरह जवान के शहीद होने की खबर सामने आ रही है। नॉर्थ सिक्किम से सेना के काफिले की गाड़ी जो कि जेमा से होकर जा रही थी, इसी दौरान यहां पर एक खाई में ये गाड़ी जा गिरी और इस हादसे का शिकार हुए हैं। इस गाड़ी में सवार, इस सेना के काफिले में सवार सोलह जवान जो कि शहीद हो गए, तीन जेसीओ इसमें शामिल है और तेरह जवान इसमें शामिल है जो कि शहीद हुए हैं। इसके अलावा यह भी जानकारी सामने आ रही है कि चार घायल जवानों को एयरलिफ्ट किया गया है। तो सिक्किम में बड़ा हादसा हो गया है। खाई में सेना का ट्रक, सेना की गाड़ी गिर गई, सोलह जवान जो है वो शहीद हो गए हैं। इस वक्त की बड़ी खबर सिक्किम से, नॉर्थ सिक्किम से यह खबर आ रही है, जहां पर एक बड़ा सड़क हादसा हो गया और इस सड़क हादसे में सोलह जवान शहीद हो गए। शुक्रवार को ये बस गहरी खाई में गिर गई जिसमें सोलह आर्मी के जवान शहीद हो गए हैं। घटनास्थल पर काफी ज्यादा भीड़ भी इकट्ठा हो गई है। मौके पर राहत बचाव कार्य भी जारी है और चार जवानों को एयरलिफ्ट भी किया गया है जिन्हें सीधा अस्पताल ले जाया जा रहा है। ये फिलहाल अपडेट मिल रही है। ये बड़ी खबर, सिक्किम में ये दर्दनाक हादसा हो गया, बड़ा सड़क हादसा जिसमें सेना के जवानों की, सेना का जो काफिला था इस ट्रक में सवार था, इस गाड़ी में सवार था, जो कि जेमा के पास एक गहरी खाई में जा गिरी है और इसमें सोलह आर्मी के जवान जो शामिल थे, जो बैठे हुए थे, शहीद हो गए। तीन जेसीओ इसमें शामिल है और तेरह जवान इसमें शामिल है जो कि शहीद हो गए हैं। घटनास्थल पर भीड़ जुट गई है। मौके पर राहत और बचाव कार्य भी जारी है और इस बीच ये भी जानकारी सामने आ रही है कि चार घायल जवानों को एयरलिफ्ट किया गया है। इस वक्त की ये बड़ी खबर, सिक्किम में दर्दनाक सड़क हादसा और इस सड़क हादसे में सेना के जवान जो हैं वो इस हादसे का शिकार हो गए हैं। दरअसल सेना के जवानों को लेकर जा रहा था ये ट्रक जो कि जेमा इलाके के पास हादसे का शिकार हो गया। गहरी खाई में जा गिरा ये ट्रक और इसमें सवार सोलह जवान शहीद हो गए हैं, जिसमें जेसीओ शामिल हैं और कुछ जवान शामिल हैं। इसके अलावा यह भी जानकारी है के कुछ जवानों को यहां से रेस्क्यू किया जा रहा है, एयर लिफ्ट किया जा रहा है। मौके पर काफी ज्यादा लोग इकट्ठा हो गए हैं। राहत बचाव कार्य वाली टीम भी मौके पर मौजूद है और प्रशासन ने राहत बचाव कार्य शुरू कर दिया है। चार घायल जवानों को एयर लिफ्ट किया जा रहा है, जिन्हें सीधा अस्पताल पहुंचाया जाएगा। सिक्किम में यह बड़ा सड़क हादसा, सोलह जवान इसमें शहीद हो गए। तस्वीरें भी सामने आ रही है। ये ट्रक जो कि सेना के जवानों को लेकर जा रहा था, यहां पर नॉर्थ सिक्किम में जेमा इलाके के पास हादसे का शिकार हो गया है। यहां पर गहरी खाई में ये ट्रक जा गिरा। काफी दर्दनाक हादसा ये पेश आया। तस्वीरें देखकर समझा जा सकता है जो सेना का जवान था, पूरी जो ट्रक है वो पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया है और इसमें सवार जो जवान थे वो शहीद हो गए हैं, जिसमें तीन जेसीओ शामिल हैं और अन्य जवान इस हादसे का शिकार हो गए। तेरह जवान और तीन जेसीओ इसमें शामिल थे। चार अन्य जवानों जो कि घायल हो गए उन्हें एयरलिफ्ट किया जा रहा है। सिक्किम में ये बड़ा दर्दनाक हादसा, तस्वीरें आपके सामने टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कितना दर्दनाक, कितना खतरनाक, कितना भयंकर हादसा यहां पर हुआ है। जो ट्रक जिसमें सेना के जवान सवार थे, सेना का काफिला इस ट्रक में सवार होकर जेमा इलाके से गुजर रहा था, ये उसी ट्रक की तस्वीरें हैं। पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो चुका है। तस्वीरें देखकर समझा जा सकता है कि कितना भीषण दर्दनाक हादसा यहां पर पेश आया है। और इस ट्रक में सवार, इस सेना के काफिले में सवार जो जवान थे आर्मी के, वो शहीद हो गए हैं। फिलहाल जो अपडेट मिल रही है, सोलह जवान शहीद हो गए हैं, चार अन्य जवान जो कि घायल हुए हैं उन्हें एयर लिफ्ट किया जा रहा है। Zee Punjab Haryana Himachal पर ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें आप देख रहे हैं। नॉर्थ सिक्किम में यह बड़ा दर्दनाक हादसा, सड़क हादसा पेश आया है। जो सेना के काफिले को लेकर जा रहा था ट्रक, वो हादसे का शिकार हो गया, गहरी खाई में जा गिरा है। और ये भी जानकारी सामने आ रही है कि दुर्घटनाग्रस्त वाहन जो था वो तीन वाहनों के काफिले का एक हिस्सा था, यानी कि और भी वाहन यहां से सेना, जो सेना के जवान है उन्हें लेकर जा रहे थे, उनमें से एक ट्रक जो है, एक वाहन जो है वो हादसे का शिकार हुआ है और जेमा इलाके में यह हादसा हुआ है। जानकारी के मुताबिक जेमा के रास्ते में ये वाहन जो कि काफिला सेना के जवानों का लेकर जा रहा था, एक तीखे मोड़ पर एक घली जो खड़ी ढलान है वहां पर फिसल गया। अनियंत्रित होने के चलते यह हादसा हुआ है। एक बचाव अभियान तुरंत शुरू किया गया है और यह भी जानकारी सामने आ रही है कि चार घायल सैनिकों को हवाई मार्ग से यानी कि एयरलिफ्ट किया जा रहा है, उन्हें रेस्क्यू किया जा रहा है, उन्हें अस्पताल लेकर जाया जा रहा है। और इसके अलावा जो जानकारी है, तीन जूनियर कमीशन अधिकारी और तेरह सैनिक इस दुर्घटना में जो है इस हादसे का शिकार हुए हैं, शहीद हो गए हैं।
तो ये बड़ी खबर, सिक्किम में दर्दनाक हादसा, सड़क हादसे में 16 जवानों के शहीद होने की खबर। सेना के अधिकारियों के मुताबिक घटना जेमा इलाके में हुई है, जो कि उत्तरी सिक्किम में है और दुर्घटनाग्रस्त वाहन तीन वाहनों के काफिले का हिस्सा था, जो कि चटन से सुबह थंगू की ओर बढ़ा था और इसी दौरान जेमा के रास्ते में ये वाहन एक तीखे मोड़ पर एक खड़ी ढलान पर फिसल गया, गहरी खाई में जाकर गिरा, जिसमें ये ट्रक पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया है। मौके पर रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। चार जो जवान है वो घायल हुए हैं, जिन्हें रेस्क्यू किया जा रहा है, एयरलिफ्ट किया जा रहा है और 16 जवान शहीद हो गए हैं। तो खाई में सेना के जवानों का यह वाहन गिर गया। काफी भीषण, काफी दर्दनाक हादसा ये पेश आया है और जानकारी के मुताबिक इसमें लगभग 20 जवान जो थे वो सवार थे इस काफिले में। अन्य चार वाहन भी यहीं से होकर गुजरे थे जिनमें सेना के जवान सवार थे, लेकिन ये ट्रक जो है वो यहाँ पर जेमा इलाके के पास हादसे का शिकार हो गया, गहरी खाई में जा गिरा, जिसमें सेना के 16 जवान जो हैं वो शहीद हो गए हैं। जानकारी के मुताबिक जेमा इलाका है, वहां पर रास्ते में ये ट्रक एक तीखे मोड़ पर एक खड़ी ढलान पर जाकर फिसल गया। ड्राइवर ने अपना काबू खो दिया, अनियंत्रित होने के चलते ये गहरी खाई में जा गिरा और हादसे का शिकार हो गया है। नॉर्थ सिक्किम में ये दर्दनाक सड़क हादसा जिसमें सेना के जवान शहीद हो गए। देश की सेवा में जुटे ये सेना के जवान जो कि देश के अलग अलग हिस्सों से संबंध रखते हैं, लेकिन यहाँ पर अपनी ड्यूटी के लिए, देश की रक्षा के लिए तैनात थे और ये वाहन जो कि इन सैनिकों को, इन जवानों को लेकर जा रहा था, रास्ते में वाहन एक तीखे मोड़ पर, एक खड़ी ढलान पर जाकर फिसल गया और इस हादसे में सेना के जवान जो कि इस वाहन में, इस काफिले में सवार थे, इस ट्रक में सवार थे, शहीद हो गए हैं। और सेना के ये 16 जवान हैं जो कि शहीद हो गए हैं। फिलहाल ताजा अपडेट्स लगातार सामने आ रही हैं और इन जवानों के बारे में भी जानकारी सामने आएगी। बहरहाल ये तस्वीरें Zee Punjab Haryana Himachal पर एक्सक्लूसिव आप तस्वीरें देख सकते हैं। ये ट्रक, ये वाहन जो कि इन सेना के जवानों को लेकर जा रहा था, भयंकर तरीके से जो खाई में जाकर नीचे गिरा। काफी क्षतिग्रस्त तस्वीरें जो है इस ट्रक की देखी जा सकती हैं।